मुझे आप लोग आप लोग आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो जो यह मेरा आज का वीडियो है यह एक मेकवर वीडियो है आज मैं अपने लेविंग रूम का मेकवर करने वाली हूँ फैस्टिव सीजन के लिए क्योंकि दिवाली भी आ रही है तो इसलिए जो मेरा कलर का जो थीम रहेगा वो टर्कॉइस ब्लू एंड रेड है थोड़ा सा डार कलर है लेकिन फैस्टिवेल्स को ध्यान में रखकर किया गया है तो मैं फड़ा फट से सब कुछ चेंज करती हूँ और एक बर मैं पहले अपना सामान आप लोग को दिखा देती हूँ कि मैंने अपने लिविंग रूम के लिए क्या-कया शॉपिंग करी है तो ये सारा सामान में कोवर करने के लिए जो मैंने लिया है वो रखा हुआ है ये सारा कुछ मैंने एमेजॉन से लिया है और तो ये कुशन कवर है यह बेटशीट है मेरा जो फणीचर है वो डार्क ब्राउन कलर के इसलिए उसको मैंने थोड़ा सा निट्रलाइज करने के लिए क्रीम कलर यूज किया है तो अभी मैंने अपने रूम का एम यह गोवर कर दिया है और अब मैं आपको दिखाती हूं कि मैंने किस थीच को कैसे चेंज किया है तो मेरे living room में ही जो है मेरा मंदीर है तो यह सब से पहले आपको पने भगवान जी के दर्शन करा देती हूं यह मेरा मंदीर है और इसमें लेकिन मैंने सारी भगवान रखे हुए है और इसंपर की मैने cream और 그리고라고 ब्राउन से curtain लगाए है क्योंकि ये मेरी theme के साथ match कर रहे थे इसलिए मैंने जो curtain है ये लगाए हुए है इसी के बगल में एक wall है छोटी सी उस पर एक गणेशिक की scenery लगी हुई है मंदिर के बगल में ही एक ये wall है इस पर मैंने एक wallpaper लगवाया है ये wallpaper मैंने एक local market से लगवाया था यहाँ पूने की ही और ये मुझे 4500 में पड़ा था यहाँ पर मेरा जो है TV cabinet है TV cabinet के ऊपर ये मेरी एक घड़ी लगी हुई है ये मेरा TV cabinet है इसका जो color है dark brown color है तो इसको थोड़ा सा मैंने neutralize करने के लिए मैंने इसके ऊपर एक ये cream color का table runner डाला है और ये सारी चीज़ें जो है मैंने Amazon से ले थी इसका मैंने एक पूरा hall वीडियो बनाया है तो उसका link मैं दे दूँगे तो आप उससे भी चेक कर सकते हैं इसी के बगल में मेरा main gate है तो वहाँ पर भी मैंने cream color के curtain लगा दिये है तो एक बार मैं पूरा view आपको फिर से दिखा देती हूँ ये curtain लगे है इसके बगल में ये tv cabinet है ये और ये है मेरा temple और यहाँ पर ये curtain लगे हुए है और जो main door के बगल में ये वाली wall है इस पर पहले से होड्स वाली scenery लगी थी तो इससे मैंने change नहीं किया है इसके यहाँ पर नीचे के तरफ main door के पास ही मेरी shoe rack रखी हुई है तो उसके वो भी dark brown color की थी तो उसके उपर मैंने ये एक table cupboard डाल दिया है cream color का और उसके उपर मैंने एक छोटा सा ये planter रखा है और इसके बगल में जो है ये मेरा दिवान पड़ा हुआ है और दिवान पर ये मैंने जो है मेरी जो theme थी और turquoise blue और red थी तो यहाँ पर मैंने जो bed sheet है वो turquoise blue color की बिचाई है और उस पर जो मैंने cushion है वो red और turquoise blue color के लगाए है इसके बाद है ये मेरा sofa come bed, sofa come bed पर मैंने same turquoise blue color की bed sheet बिचाई है और इसी इन वाले cushion से ही match करते हुए ये मैंने turquoise blue और red color के cushion लगाए तो ये कुछ इस तरह से लग रहे है ये जो मेरी theme है थोड़ी से dark color की मैंने रखी है क्योंकि ये मैंने festivals को ध्यान में रख कर किया है और यहाँ पर जो है मैंने dark brown color का carpet बिचाई है ये carpet मैंने purchase नहीं किया है ये पहले से ही मेरे पास था और जो ही मेरी table है ये भी dark brown color की है वैसे तो ये glass वाली table है अच्छा सा लेकिन इसको भी मैंने theme से match करने के लिए इसके उपर भी एक cream color का table runner डाल दिया है तो यही था मेरा living room makeover video और आपको कैसा लगा आपको कामेंट कर के जरूर पताएगा अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजेगा और अगर मेरे चैनल पर नहे है तो सब्सक्राइब कर लीजे बेल बटन को जरूर प्रेस किजे जिससे कि आपको मेरे latest वीडियो का notification मिल सके तो मैं आपको फिर मिलूंगी एक अच्छे और नहीं वीडियो के साथ तक के लिए बबाए और तेक केर थैंक यू फोर वाची इस वीडियो